भारत और चीन के बीच एलेसी पर तनाव बढ़ता जा रहा है। इस बीच भारत और जापान ने समुद्रों में युद्धा बैस किया है। इसमें कई युद्धा पोस्ट शामिल थे। इसमें दोनों देशों के दो दो लड़ागों जहाजों ने हिस्सा लिया। इस युद्धा अभ्यास की गोश्टन शिम्यार को हुई थी। हाला कि भारत और जापान के बीच नौसेना का यह रूटिन अभ्यास था। यह अभ्यास आपसे संबंद को बढ़ावा देने के लिए किया गया था। बता देकि इसके टाइमिंग ऐसे समय पर है जब भारत और चीन के बीच लड़ाग में तानव चरम पर है। नेस्टनल मेरी टाइम पॉंडेशन के महानिदेशक वाइस एड्मिरर प्रदीप चोहन ने कहा कि हम रननीतिक बातशित के लिए अभ्यास कर रहे है। उनने यह भी कहा कि नौसेनाओं ने युद्धों के उद्धों से अभ्यास नहीं किया है। मतादे के पूर्वी चीन सागर में दीपो को लेकर चीन का जापान से भी विवाद है। भारत यह जो और जापानी सिनोसेना ने यह हिंद महासागर में चीन के बढ़ते खत्रों को निपटने के लिए सयुकताब्यस किया है। वही इस पर नई देली मेंस्तित जापानी दुटावास ने कहा कि बढ़त और जापान के पिछले तीन साल में यह 15वा युद्दावास है। दुटावास के प्रवक्ता तोशी हाई इं डीडो ने कहा कि युद्दावास में भारत की औरसे आई नेश बहना और आई आई अ पर संवेदना में की है हाला कि जापान ने चीन पर कोई टिपनी नहीं की है जापानी नाउसेना ने हाल ही में कुछ वर्षों में खुद को काफी विश्थारीत और मजबूत किया है जापान के पास मौझूदा समय में दुनिया के सरवस्षित गयर परवानों पंडुब्भी साथ ही उन्होंने कहा कि ना कि केवल हम पता लगा सकते हैं बलकि हम किसी भी प्रकार के पंडुब्भी की प्रेशान भी कर सकते हैं